नमस्कार, तनु किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने मेरी किचन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। आज हम शेयर करने वाले हैं पिज़्ज़ा बनाने की बहुत ही आसान रेसिपी जो घर में आसानी से बनाया जा सकता है। तो आइए पिज़्ज़ा बनाने की रेसिपी शेयर करते हैं। तो सबसे पहले हमने बनाना है पिज़्ज़ा सॉस। पिज़्ज़ा सॉस बनाने के लिए एक कढ़ाई गैस पर गरम करने रखेंगे, उसमें दो चम्मच तेल डालेंगे। अब इस तेल में आठ या दस लहसुन की कलियाँ काट कर, बड़े साइज़ की काट कर डाल देंगे। अब इसको अच्छे से सौटे करेंगे। जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, तब इसमें कुछ दो या तीन हरी मिर्ची कटी हुई मिक्स कर देंगे। मिर्ची को भी अच्छे से सौटे करना है। मिर्ची जब हो जाएगी, तब उसमें बड़े साइज़ का कटा हुआ प्याज डालकर सौटे करेंगे। अच्छे से हिलाते हुए प्याज को ट्रांसपेरेंट होने तक भूनना है। ये हमने दो प्याज लिए हैं बड़े साइज़ के। जब प्याज भी हो जाएगा तब इसमें आठ या दस टमाटर हमने काट के रखे हुए हैं, लाल रंग के पके हुए टमाटर। प्याज के होने पर टमाटर को भी ऐड कर देंगे। अच्छे से स्टर करते हुए इनको भी भूनना है। अब इसमें एक चम्मच नमक डाल देंगे। नमक को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे स्टर करते हुए। अब इसको एक ढक्कन से कवर कर देंगे, जिससे टमाटर धीरे धीरे पकते रहेंगे। फ्लेम को मीडियम करके इनको पकाना है। ढक्कन अलग करके चेक करेंगे, टमाटर अब गल चुके हैं। पाँच मिनट का समय लगेगा इसमें। चेक करेंगे, टमाटर हमारे पक गए हैं। अब इसमें एक से डेढ़ चम्मच शुगर ऐड कर देंगे। इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। स्लो फ्लेम करके इनको पकने देना है। अब इसमें दो चम्मच चिली फ्लेक्स डाल देंगे। चिली फ्लेक्स घर में बनाए जा सकते हैं, बहुत आसान है इसको बनाना। इनको भी मिक्स करेंगे। कुछ ऑरिगेनो हर्ब्स है हमारे पास, आधा चम्मच, उसको भी मिक्स कर देंगे और अच्छे से स्टर करेंगे। जब सारे फ्लेवर्स मिक्स हो जाएँगे तब इसमें दो चम्मच chilli sauce, red chilli sauce mix करेंगे। दो चम्मच टोमेटो सॉस ऐड करेंगे। ये इसको एक अच्छा फ्लेवर देंगे।
सभी को अच्छे से स्टर करते हुए मिक्स करेंगे। फ्लेम मीडियम करके इसको और पकाना है, जिससे टमाटर पूरी तरह से पक जाएँ। अब ये हो गया है, इसको उतार कर फ्लेम ऑन ऑफ़ करके ठंडा होने रखेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब इसको मिक्सी के जार में, जब ये ठंडा हो जाएगा तब इसको मिक्सी के जार में ग्राइंडर में डालकर इसको पेस्ट बना लेंगे। इस पेस्ट को एक बाउल में शिफ्ट कर लेंगे। अब हमारा पिज़्ज़ा सॉस तैयार है पिज़्ज़ा बनाने के लिए। कुछ हमने मोज़रेला चीज़ लिया है, ये भी मार्केट से इजीली अवेलेबल हो जाते हैं। ये अमूल का मोज़रेला चीज़ है। इसको हम मीडियम साइड के ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। ये करीब एक बोल है, मैंने दो पिज़्ज़ा बेस लिए हैं। ये पिज़्ज़ा हम माइक्रोवेव में बनाएँगे। ये भी मार्केट से मिल जाते हैं, ये भी घर में भी बनाए जा सकते हैं। आसान रेसिपी है इसकी भी, ये मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। अब पिज़्ज़ा बेस को हमने एक ग्रिल पर रख लिया है, माइक्रोवेव ग्रिल है ये। इस पर हमने रखकर इस पर ये बटर हमने रूम टेम्परेचर पर लिया है। बटर की एक लेयर लगाएंगे, बटर स्प्रेड करेंगे एक चम्मच से या ब्रश कर लेंगे। अब इसको हम एक मिनट के लिए माइक्रोवेव करेंगे, जिससे इसकी ये बेस थोड़ा क्रिस्पी हो जाएगा। अब इसको निकाल कर हम पिज़्ज़ा सॉस जो हमने तैयार किया था उसको दो चम्मच या तीन चम्मच डालकर अच्छे से स्प्रेड करेंगे। अब इस पर हम चिली सॉस जो हमने दो या तीन चम्मच लिया हुआ है उसको भी स्प्रेड कर देंगे, चम्मच से फैला देंगे अच्छे से। कुछ कटे हुए प्याज हैं, पतले पतले स्लाइस, उनको भी इस पर अरेंज कर देंगे एक रिंग में, जिसे देखने में अच्छे लगे। कुछ शिमला मिर्च हैं क्यूब्स कटे हुए, उसको भी इसमें अरेंज करेंगे। टमाटर के पतले स्लाइस हैं, उसको भी एक रिंग में लगा देंगे। यह पिज़्ज़ा हमारा सब्जियां लगा दी हैं इस पर। अब जो मोज़रेला चीज़ हमने ग्रेट करके रखा था उसको अच्छे से लेयर लगा देंगे, पूरा कवर कर देंगे। जितना ज़्यादा चीज़ होगा उतना ही मज़ेदार हमारा पिज़्ज़ा बनेगा। अब इसको हमने माइक्रोवेव करने के लिए रख दिया है। पाँच मिनट में हमारा पिज़्ज़ा बनकर तैयार है। देखिए कितना अच्छा चीज़ स्प्रेड हुआ है।
शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर सब अच्छे से पक गए हैं। देखने में अच्छा दिख रहा है। ये है माइक्रोवेव का बना हुआ पिज़्ज़ा। इसको पैन में भी बनाया जा सकता है, जिसकी रेसिपी मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। अब इस पर oregano herb and chilli flakes डालकर इसके पीसेस बना लेंगे पिज़्ज़ा कटर से और सर्व करेंगे। है ना कितना बढ़िया और आसान होममेड पिज़्ज़ा। ऐसी ही और नई रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए मेरी किचन तनुज किचन। लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट्स करके बताइए कैसे लगी मेरी रेसिपी।